हेलो बच्चों कैसे हो आप सब पढ़ाई वगरा बढ़िया चल रही है चलिए बच्चों यहाँ पर आज मैं कोई concept या theory आपसे discuss करने नहीं आया हूँ मैं आपको एक बहुत important information देने आया हूँ और वो information है कि my physics के platform पर हमें एक नया course launch कर रहे हैं और जिसका नाम है need plus बच्चों यह जो course है यह किस तरीके से need में आपके score को increase कर सकता है किस तरीके से आप इस course की help से ज़्यादा से ज़्यादा marks physics में ला सकते हैं इन सभी points पर मैं आपसे discuss करने वाला हूँ देखें यह जो course होगा यह किन चीजों पर based होगा बच्चों देखो need कि अगर हम बात करें या फिर aims में आए वे जितने भी questions हैं उनकी बात करें या फिर इससे related इससे मिलते जुलते इसी के level में जो exams हैं उनकी बात करें तो जितने भी यह exams है और इनमे जितने भी questions बच्चों पूछे जा चुके हैं यहनि कि past year questions की मैं बात कर रहा हूँ क्यों किसकी बात कर रहा हूँ past year questions की बात कर रहा हूँ दीखें, NEET में, AIMS में और other completed exams में जो भी questions बच्चों पूछे जा चुके हैं आपके लिए बहुत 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 जादे important है मतलब अगर आप इन्हें बिना देखे जा रहे हैं आपको इनका कोई idea नहीं है तो मतलब आप बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं आपको इन सभी questions पर ध्यान देना होगा पच्चों मैंने कई बार यह observe किया है कि neat में आया हो question है या aims में आया हो question है या उससे मिलते जुलते आया होए questions है यह questions तो आप कर लेते हैं कई बार होता है कि आपने कोई question देखा और उसको कैसे ना कैसे आपने कर लिया बट जब उससे मिलता जुलता कोई question आपके सामने आता है तुरन बता देंगे sir इसका answer तो यह है लेकिन जब उसी से मिलता जुलता थोड़ा सा change करके question आता है तो हम नहीं कर पाते हैं It means कि आपने जैसे तैसे उस questions को तो अच्छे से देख लिया learn कर लिया या किसी भी तरह से आपको उसका formula पता था तो आपने उसको solve कर लिया बट उसका concept आपको अच्छे से clear नहीं था जिस वज़े से आप उससे मिलता जुलता question नहीं कर पाए तो बच्चों यह जो neat plus का course है यह इनी सब चीजों पर based होगा क्या होगा इसमें इसमें सबसे पहले तो हम daily in exams में आया हुआ कोई भी एक concept या एक question लेंगे के वले question daily हम इन मैं से आया हुआ कोई भी एक question या एक concept लेंगे फिर suppose मैंने कोई भी xyz कोई भी question ले लिया xyz मैंने कोई भी question ले लिया तो उस question के अंदर क्या concept यूज हो रहा है exactly उसको solve करने का क्या right approach है सही method क्या उसको solve करने का ठीक है और फिर उससे मिलते जुलते क्या क्या question आपसे पोच सकता है देखे बचो कई बार क्या होता है कोई भी question जैसे आपने solve किया ठीक है for example आपसे बोला गया कि एक block है एक surface पर रखा हुआ है यहाँ पर friction coefficient इतना है बताइए कितना force exert करें minimum जिससे चलना start हो जाए अब बच्चों आपने ये question तो solve कर लिया इसका answer भी आ गया लेकिन आपने इसमें से बहुत सारी छोटी-छोटी चीजों को ध्यानी नहीं दिया आपने बहुत सारी छोटी-छोटी चीजों को इसमें से छोड़ दिया और फिर क्या होता है अगले exam में फिर इसी से related थोड़ा सा change करके question आता और हम नहीं कर पाते है तो बच्चों ये जो NEET PLUS का course है ये इनी सब बातों पर ज्यान देगा कैसे? मैं आपको बताऊंगा कि अगर NEET में ये question पूछा गया है कि भाई जैसे एक block है इस पर हमने इतना force लगाया और ये चलना start कर दिया ये question तो NEET में आ चुका है अब इसमें से और क्या-क्या possibility है क्या-क्या पोस्च सकता है आपसे? ठीक है? वो सारी चीजों को हम इसमें discuss करेंगे अगर इससे related सपोस्थ 6 और concept बन सकते है 6 चीजे और आपसे पूछ सकता है इसके अंदर तो वो सारी 6 चीजे मैं आपसे discuss करूँगा ताकि ये question प्लस इससे related आसपास की जो concepts है वो आप अच्छे से सीख लें ताकि अगर वो इसमें से थोड़ा change करके question बनाए तो आप अच्छे से उसको solve कर पाए तो it means बच्चों ये जो course है ये बहुत ज़ादा lengthy नहीं होने वाला है मतलब कि इसका जो एक-एक video होगा वो बहुत ज़ादा लंबा नहीं होगा तो इसके एक video की जो duration होगी बच्चों वो nearly 10 to 15 minute होगी और max to max अगर हम बात करें तो 20 minute हो सकती है ठीक है बच्चों? यानि कि daily आपको 20 minute 15 to 20 minute ये 10 to 20 minute का एक video मिलेगा एक video lecture मिलेगा जिसके अंदर हम क्या करेंगे? NEET में पुराना कोई भी एक question लेंगे जो important होगा और उस question को ही solve नहीं करेंगे पहले तो मैं आपको उस question से related जैसे माली जै मैंने कोई भी एक question लिया तो उससे related पहले मैं आपको उसका concept बताऊंगा exact मैं वही concept बताऊंगा जो उसमें use हो रहा है फिर उससे related या expected question कौन कौन से हो सकते हैं जो आप से neat में पूछ ले जबार ठीक है उन सभी पर हम discuss करेंगे बात समझ में आगी यनि की हम neat past year का कोई भी एक question लेंगे aims past year का कोई भी एक question लेंगे मिलते जुलते exam का कोई भी एक question लेंगे केवाल उस question को discuss नहीं करेंगे question discussion संदों बहुत छोटी बात हो गई हम क्या करेंगे उसमें question लेंगे question से related concept देखेंगे वहाँ पर क्या है और फिर उस question में क्या क्या possibilities और हो सकती हैं वो और क्या क्या चीज़े आप से पूस सकता था वो सारी चीज़े discuss करेंगे ताकि उस question से related सारी चीज़े आपके दिमाग में set हो जाए complete map आपके दिमाग में बन जाए कि सर ये question तो हमें आते ही है इसमें ये 5 चीज़े ये 10 चीज़े और ये पूस सकता था तो मैं उसको भी solve कर लेता बात सबन में आगे तो इस तरीके से ये जो need plus का course है ये highly relevant होने वाला है need के लिए इनमें हम वही चीज़े discuss करेंगे जो need में पहले कभी न कभी पूछी गई है लेकिन केवल उतना discuss नहीं करेंगे क्या करेंगे उससे related सारी चीज़ों को cover करते वे चलेंगे बात सबन में आगे इसलिए ये course आपको ज़्यादा से ज़्यादा marks need में लाने में help करेगा ठीक है और आपके जितने भी confusions होंगे जितने भी doubts होंगे वो भी इसके अंदर अम लोग solve कर लेंगे तो ये था बच्चों information जो मैं आपको देने जा रहा था कि need plus on my physics youtube channel ठीक है और इसका जो first video होगा वो आपको आज से ही मिलेगा ठीक है आज आपको इसका first video मिल जाएगा और daily आपको एक video मिलेगा जो बहुत ज़्यादा लंबा नहीं होगा आप अपना थोड़ा सा time निकालके इसको देख सकते हो इसके concept सीख सकते हो और आप इसमें काम और करिएगा कि जब भी आप जैसे माली जाज से start हो रहा है ठीक है तो आप क्या करें जो भी first question day by day जो भी मैं questions करा हूँ ठीक है जो भी उनके concept बताऊ theory बताऊ उनके अलग से notes बना लीजेगा ताकि need के final day से पहले आप उसको अच्छे से revise कर पाए क्योंकि जो कुछ भी मैं discuss करूँगा बच्छो वो highly relevant होगा ठीक है और सारी चीज़े हम लोग discuss करेंगे छोटे छोटे concept छोटे छोटे theory तो बच्छो I hope कि सारी चीज़े आपको अच्छे समझ में आ गही होगी ठीक है बिलते हैं lead plus के आगे के lectures में बाबाए